नमस्कार, आप देख रहे हैं deswa news और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। इस वक्त की एक बड़ी खबर जो सामने आ रही है वो है lalu prasad yadav के करीबी रहे पूर्व विधायक अबू दुजाना के घर पर ईडी की छापेमारी patna में चल रही है और इसके अलावा 25 ठिकानों पर लालू परिवार के छापेमारी जो है वो लगातार ईडी की जारी है। लालू की तीन बेटियां यानी कि रागिनी, हेमा और चंदा के घरों पर भी छापेमारी लगातार ईडी की जारी है। लेकिन इसी बीच lalu prasad yadav की बेटी rohini acharya, जो अक्सर सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक्टिव रहती है और ट्वीट करती हुई नजर आती है, उन्होंने ट्वीट किया है। उन्होंने ट्वीट में साफ तौर से लिखा है कि हम डरने वाले नहीं हैं। सुबह से ही ईडी की छापेमारी जो है वो अबू दुजाना के घर पर चल रही है और इसी को लेकर के सुबह से ही rohini acharya के ट्वीट आने शुरू हो गए हैं। क्या कुछ उनके ट्वीट में लिखा हुआ है और क्या लगातार ट्वीट कर रही है rohini acharya, आइए हम आपको बताते हैं। इस पूरे मामले पर rohini acharya ने सुबह से ही ट्वीट करना शुरू कर दिया है। पहला जो ट्वीट आया rohini acharya का, उसमें उन्होंने साफ तौर से लिखा कि जनता के दिलों दिमाग से कैसे पाओगे निकाल, लालू जी को लोकप्रियता का कुछ ऐसा है आधार। फिर उन्होंने ट्वीट किया एक घंटे के बाद कि आपके जज्बे को सलाम है, गरीबों का अधिकार दिलाया, बनकर सबरी का नाम है। और इसके साथ ही उन्होंने lalu prasad yadav और tejashwi yadav की फोटो भी पोस्ट की है। इसके बाद जो ट्वीट किया है rohini acharya ने, उस पर साफ तौर से लिखा है कि छापे पर छापा, भाजपा ने खोया जो आपा। भाजपा पर निशाना साधती हुई rohini acharya नजर आ रही है। इसके बाद अभी कुछ एक घंटे पहले जो rohini acharya का ट्वीट आया है उसमें उन्होंने लिखा है कि लालू जी और लालू जी का परिवार डरना नहीं लड़ना जानते हैं। इसके बाद जो rohini acharya ने ट्वीट किया है उसमें उन्होंने लिखा है, भाजपा सरकार का हिटलरशाही फरमान है, ईमान बेचने का पैगाम है, मगर झुकने को तैयार नहीं, बिहार माटी का जो लालू तेजस्वी लाल है। इसके बाद जो आखिरी ट्वीट 48 मिनट पहले rohini acharya का आया है वो है, बस इनका एक ही मकसद है, किसी भी तरह से लालू परिवार को झुकाना, चाहे नीचता की कितनी भी हदें पार करनी पड़े तो ये लोग करेंगे और करते ही रहेंगे। तेरे हर नापाक इरादे को अपने बुलंद हौसलों से धूल में मिलाना जानते हैं हम लालू आदि। और साथ ही उन्होंने ऑपरेशन लोटस का एक फोटो भी पोस्ट किया है। तो लगातार जो छापेमारी ईडी की है वो जारी है। इससे पहले भी हमने देखा था कि cbi की छापेमारी जो है वो राबड़ी आवास पे पड़ी थी, छापेमारी कहा जा रहा था, लेकिन बाद में ये राबड़ी देवी ने साफ किया कि पूछताछ जो है 4 घंटे उनसे चली है। और इसके बाद अब lalu prasad yadav के करीबी रहे अबू दुजाना, उनके घर पर और उनके दफ्तर पर छापेमारी चल रही है और इसके अलावा लालू प्रसाद यादव के 25 ठिकानों पर और लालू परिवार की तीनों बेटियों के ठिकानों पर छापेमारी लगातार ईडी की जा रही है। इस खबर में और क्या कुछ अपडेट निकल कर सामने आता है, पल पल की अपडेट जो है वो हम आपको देते रहेंगे। deswanews में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।